Hello everyone, welcome to the aim_study_point. जैसा कि आप लोग देख रहे हैं फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग को क्या करवाने वाला हूं, तो आज मैं गाइस आप लोग का जो जिनका 8 November का एग्जाम है उनके लिए फ्रेंड्स कुछ इंग्लिश का इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा। और फ्रेंड्स किस तरह का इंग्लिश में क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी हम 2 दिन से एग्जाम का एनालिसिस करवा रहे हैं और हम देख रहे हैं गाइस कि कैसा कैसा क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो गाइस देखिएगा, आप लोग को वीडियो को लास्ट तक देखना है। शुरू से गाइस थोड़ा सा ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं होगा, 10 से 15 मिनट का वीडियो बनेगा गाइस। और ये वीडियो को गाइस आप लोग को शुरू से लास्ट तक देखना है। और I hope कि गाइस हम पूरा कोशिश करते हैं और हमको पूरा विश्वास भी है कि गाइस इससे अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लिए और इस वीडियो का पीडीएफ गाइस आप लोग को telegram group पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो आप लोग एग्जाम से पहले एक बार इस पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा और एक बार इस वीडियो को देख लीजिएगा। चलिए गाइस ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर गाइस आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए गाइस आज का जो आपका फर्स्ट कॉन्सेप्ट है गाइस, और ये देखिए क्वेश्चन के रूप में फॉर्मेट में है, क्या कह रहा है गाइस देखिएगा। और ये क्वेश्चन शायद पूछा भी गया है, शायद कल या परसों ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्या कह रहा था guys, the first inning of the match was very essential. अब गाइस देखिए यहाँ पे इनिंग है, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके लास्ट में जिनके लास्ट में एस या एस का प्रयोग करना जरूरी होता है, उनके लास्ट में से ना तो हम एस या एस को रिमूव कर सकते हैं। आप बोले सर ऐसे कौन से वर्ड होते हैं कि जिनके ला-, जिनके लास्ट में एस या एस का प्रयोग किया हुआ रहता है और उसको हम रिमूव नहीं कर सकते हैं। तो देखिए गाइस ये वर्ड्स आप लोग के सामने आ गए हैं। ये सारे वर्ड्स हैं फ्रेंड्स, बिलियर्ड्स हैं, चेस है, टेनिस, न्यूज, इनिंग्स, समन्स। तो इनिंग्स आपका पूछ लिया गया है, हो सके तो आपका बिलियर्ड, चेस, ये सारे वर्ड्स पूछ ले जा सके, कोई गारंटी नहीं कि पूछ जाएगा, लेकिन हो सके आ भी सकता है, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं फ्रेंड्स, ये सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब होते हैं, लेकिन इसके लास्ट में एस या एस लगे रहते हैं। लेकिन हमारे प्यारे स्टूडेंट क्या करते हैं, वो ला-, लास्ट में क्या देखते हैं कि एस या एस लगा है तो भैया ये क्या हो गया जी, ये आपका प्लूरल हो गया। लेकिन नहीं गाइज, ये सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो आपके हर एक बार एग्जाम में पूछे भी जाते हैं और ये हमेशा सिंगुलर होते हैं, हालांकि इसके पीछे में एस या एस लगे रहते हैं। और जब सिंगुलर है तो यह सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेगा, जब यह सिंगुलर है तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेगा। क्लियर है? चलिएगा, तो यहाँ पे क्या एरर हो गया फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए में एरर हो गया, इनिंग नहीं होगा, क्या होगा जी, इनिंग्स होगा। क्या होगा, इनिंग्स होगा, ठीक है। नेक्स्ट का नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, क्वेश्चन नहीं कॉन्सेप्ट बोलिए। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है, देखिएगा क्या कर रहा है, two millions people, two millions people attend the meeting held in a parade ground, no error. अब गाइस देखिएगा इसमें जो एरर है ऑप्शन नंबर ए में है। अब कहिए सर कैसे ऑप्शन नंबर ए में एरर है, बताते हैं गाइस। यहाँ पे देखिए टू क्या है जी? टू आपका इसे कार्डिनल एडजेक्टिव कह सकते हैं या न्यूमेरल एडजेक्टिव कहते हैं। आप कहें सर कार्डिनल एडजेक्टिव क्या होता है या न्यूमेरल एडजेक्टिव क्या होता है? तो ऐसे तो हम ऑलरेडी आप लोग को बता चुके हैं, फिर भी गाइस आप लोग को, आप लोग की तमन्ना के लिए, आप लोग को जानने के लिए हम आपको जरूर बताएंगे, पैसेंस रखिए। देखिए गाइस यहाँ पे कुछ रूल्स आप लोग के सामने आए हैं, पहले इस रूल्स को आराम से पढ़िएगा, ठीक है। क्या कह रहा है गाइज, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसके पहले अगर न्यूमेरल एडजेक्टिव आ रहे, न्यूमेरल एडजेक्टिव किसे कहते हैं? तो गाइज देखिए जैसे हो गया वन हो गया, one two three four five six, ये सारे क्या होते हैं? ये सारे आपके न्यूमेरल एडजेक्टिव होते हैं। और आगे भी इस पे एक क्वेश्चन है जो आप लोग को हम बताएंगे। तो गाइज अगर कोई, अगर ये सारे वर्ड्स के साथ, अगर ये सारे वर्ड्स के पहले अगर कोई न्यूमेरल एडजेक्टिव आया रहे तो गाइज ये सारे वर्ड्स के साथ हम लोग एस या एस का प्रयोग नहीं करेंगे। अगर ये सारे वर्ड्स के पहले कोई न्यूमेरल एडजेक्टिव आया रहे तो ये सारे वर्ड्स के पहले हम लोग एस या एस का प्रयोग नहीं करेंगे। गाइज यहाँ पे देखिए मिलियंस है, तो यहाँ पे क्या होगा, मिलियंस नहीं होगा जी, ओनली फोर मिलियन होगा, क्योंकि इसके पहले क्या आया हुआ जी, इसके पहले आपका टू का यूज किया गया है, जो क्या है जी, ये आपका एक न्यूमेरल एडजेक्टिव है। तो न्यूमेरल एडजेक्टिव अगर ये सारे वर्ड्स के पहले आए रहे तो क्या करेंगे, एस या एस का प्रयोग ये सारे वर्ड्स के साथ नहीं करेंगे। याद रहेगा गाइज, याद कर लीजिएगा। क्या कौन सारे वर्ड्स है जी, डजन है, हंड्रेड है, thousand, million, billion, gross, score, pair. और ये सारे क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में बन रहे हैं और आप लोग का एग्जाम में आप लोग भी जानते हैं और दो दिन से हम एनालिसिस करवा रहे हैं, तो आप लोग देख रहे हैं कि किस तरह का क्वेश्चन आ रहे हैं, ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। तो गाइज आप लोग को यही सारे रूल्स को एक बार रिवाइज करना है। हम ये नहीं कहते कि अभी इस तरह रटना स्टार्ट कर दीजिए, नहीं, ये कभी मत कीजिए, ये कभी मत कीजिए कल, क्योंकि कल आप लोग का मॉर्निंग शिफ्ट में एग्जाम है, किन्हीं का सेकेंड है, किन्हीं का थर्ड है। तो गाइज आप लोग को आराम से एक बार देखना है और समझना है चीजों को, ठीक है। चलेगा, आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, you must study the three first topics of the syllabus. अब गाइस इसमें जो एरर है आपका ऑप्शन नंबर बी में है। अब कहें सर ऑप्शन नंबर बी में आपने तो एरर बता दिया, लेकिन हम कैसे जानेंगे कि ऑप्शन नंबर बी में एरर है। अभी अभी हम आप लोग को बता रहे थे फ्रेंड्स कि एक होता है आपका न्यूमेरल एडजेक्टिव और एक होता है आपका कार्डिनल एडजेक्टिव और एक आप, आपका क्या होता है, एक होता है आपका ऑर्डिनल एडजेक्टिव, जिसमें गाइस न्यूमेरल एडजेक्टिव और कार्डिनल एडजेक्टिव एक ही का नाम होगा, चाहे आप इसे न्यूमेरल बोल लीजिए चाहे आप इसे कार्डिनल बोल लीजिए। और एक होता है गाइस आपका ऑर्डिनल एडजेक्टिव। तो रूल मेरा ये कहता है गाइस कि पहले हम अगर कोई सेंटेंस में अगर कोई सेंटेंस में numeral adjective and cardinal adjective का यूज एक साथ क्या रहे तो पहले गाइस हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, पहले हम लोग ऑर्डिनल एडजेक्टिव का प्रयोग करते हैं और उसके बाद हम लोग कार्डिनल एडजेक्टिव का प्रयोग करते हैं। अब गाइस यहाँ पे देखिए ऑर्डिनल एडजेक्टिव आपका ये हो गया जी और कार्डिनल एडजेक्टिव आपका ये हो गया। ऑर्डिनल एडजेक्टिव बोले तो first, second, third, last etc. Cardinal adjective बोले तो One two three four five six. तो पहले किसका प्रयोग करेंगे जी? पहले हम लोग ऑर्डिनल का प्रयोग करेंगे और उसके बाद हम लोग न्यूमेरल का प्रयोग करेंगे। तो क्या होगा जी? पहले यहाँ पे थ्री फर्स्ट नहीं होगा, क्या होगा? फर्स्ट थ्री होगा। क्या होगा? फर्स्ट फर्स्ट थ्री होगा, ठीक है, फर्स्ट थ्री होगा। गाइस आप लोग को एक एक कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना है और एग्जाम से पहले 10 मिनट का वीडियो है गाइस, एक बार पहले आप लोग इसे देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा गाइस, क्या कह रहा है? In my opinion, in my opinion pencil is always more preferable to a pen. Guys ये कॉन्सेप्ट एक बार एग्जाम में आप लोग का पूछ लिया गया है, तो ये पूछा भी जा सकता है, नहीं भी जा सकता है, कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि एक बार ये पूछ लिया गया है आप लोग का एग्जाम में। क्या है देखिए, in my opinion a pencil is always more preferable to a pen. तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं प्रीफरेबल है। तो गाइज हम पहले भी आप लोग को बताते थे, हम पहले भी आप लोग को बताते थे कि अगर कोई सेंटेंस में, अगर कोई सेंटेंस में प्रीफर आया रहे या प्रीफरेबल आया रहे, क्या जी, प्रीफर या प्रीफरेबल आया रहे गाइस, तो इसके पहले, इसके पहले हम लोग गाइस मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं करते हैं, इसके पहले हम लोग मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। तो गाइस आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। तो गाइस यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी में एरर होगा और प्रीफरेबल के पहले मोर को रिमूव किया जाएगा, ठीक है, समझ गए। अब आप लोग का एक क्वेश्चन और क्रिएट हो सकता है कि सर ऐसे तो कुछ और वर्ड्स होंगे, ऐसे कुछ और वर्ड्स होंगे जिसके पहले हम लोग मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं करेंगे, क्योंकि आप एग्जाम का जब एनालिसिस करवा रहे थे तो कुछ आपने वर्ड करवाया था, जैसे आपका यूनिक हो गया, जैसे आपका क्या यूनिवर्सल हो गया, तो ये सारे के पहले भी आपने कहा था कि इसके पहले मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं करेंगे। तो कोई दिक्कत नहीं गाइस, जिसके लिए भी एक रूल हम आप लोग के लिए सेपरेट बना के लाए हैं और ये रूल आप लोग का एग्जाम में आ सकता है। अगर आप लोग का एग्जाम में ये सारे रूल्स आते हैं तो एक बार गाइस आप लोग को क्या करना है, आप लोग को नीचे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है और उस पर क्या करना है, क्वेश्चन को सेंड करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस ये रहा, क्या कह रहा है देखिएगा ये रूल को, that was most unique opportunity. देखिए यूनिक का प्रयोग किया गया, he got in his life. अब यहाँ पे देखिएगा गाइस यूनिक का जो प्रयोग किया गया ये तो भैया आप लोग का एग्जाम में आया हुआ, लेकिन इससे रिलेटेड आप लोग का एग्जाम में और आ सकता है, क्योंकि और ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसके पहले मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं करते हैं। कौन सा वर्ड होता है, एक्साइटेड हो रहे होंगे आप लोग देखने के लिए, देख ही लीजिए, ये रहा आप लोग के सामने। क्या कह रहा है जी, कुछ ऐसे एडजेक्टिव होते हैं जिनके पहले मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो गाइज कौन से वर्ड्स होते हैं, कौन से एडजेक्टिव होते हैं, तो यूनिक हो गया, चीफ हो गया, इंटायर हो गया, universal, round, excellent, eternal, minor, interior, exterior. ऐसे गाइज और एडजेक्टिव्स होते हैं, और एडजेक्टिव्स होते हैं जिनके पहले मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं किया जाता है, बहुत सारे होते हैं, लेकिन गाइज आप लोग को हम उतना ही करवाएंगे जितना आप लोग का एग्जाम में आता है, ठीक है। और जैसा कि आप लोग का एग्जाम में आ रहा है तो पैटर्न तो हमको पता लग गया कि आखिर पैटर्न किस तरह का दे रहा है, ठीक है। चलेगा आगे बढ़ते हैं, इतना आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है गाइस, देखिएगा आराम से सुनिएगा, आराम से सुनिएगा और समझिएगा एक एक चीजों को, चीजों को बारीकी से समझिएगा आप लोग क्या कर रहा है। Some important fact of conjunction, conjunction से भी क्वेश्चंस बन रहे हैं एग्जाम में, एक दो क्वेश्चन कंजंक्शन से भी आ रहे हैं। जैसे गाइस वेदर और का कॉन्सेप्ट आया हुआ था, वेदर और का कॉन्सेप्ट आया हुआ था, क्या दिया था आपका 4 November का फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया था, 4 November नहीं 4 November का थर्ड शिफ्ट में, 4 November का जी, 4 November का थर्ड शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया था। उसमें क्या कर दिया था, और दिया था, और ऑप्शन में क्या था जी, वेदर था, वाइल था, व्हाट था, विच था। तो हम लोग किसको टिक किए थे, हम लोग वेदर को टिक किए थे, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए वेदर के साथ आपका और आएगा, अगर ऑल्दो या दो दे रखेगा तो उसके साथ क्या था, उसके साथ आपका एट आएगा। अगर गाइज आपका नीदर रहेगा तो नॉर आएगा, पता ही है, इधर रहेगा और आएगा, नोट ओनली रहेगा बट ऑल्सो आएगा, बोथ रहेगा गाइज एंड का प्रयोग करेंगे। अब देखिएगा हमारे स्टूडेंट कंफ्यूज कहाँ करते हैं, ये, ये, ये कंफ्यूजन वाला चैप्टर है, मतलब, मतलब चैप्टर नहीं, ये जो रूल है गाइज, ये दोनों जो रूल आप लोग देख रहे हैं, ये दोनों रूल में अक्सर लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। देखिए एज एज, तो एज एज का प्रयोग कब करते हैं जी, तो पॉजिटिव के लिए करते हैं, और सौ एस का प्रयोग कब करते हैं, तो निगेटिव के लिए करते हैं। हम जानते हैं कि आप लोग कई सारे जानते भी होंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो नहीं जानते हैं, तो जो नहीं जानते हैं उनके लिए बेटर है और जो जानते हैं उनके लिए बेटर है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आपका आएगा इज बिटवीन एंड, बिटवीन के साथ क्या आएगा जी, तो एंड आएगा। और फ्रॉम वाला कॉन्सेप्ट तो आप लोग का एग्जाम में कल ही पूछा गया था, कल ही का एग्जाम में पूछा गया था फ्रॉम और टू का कॉन्सेप्ट, ये आज का नहीं कल का पूछा गया था, कल का एग्जाम में पूछा गया था फ्रॉम और टू वाला कॉन्सेप्ट। तो आप लोग तो देख ही रहेंगे कि जो हम मतलब जैसा क्वेश्चन पूछ रहा है उसी की तरह से ये आपका वीडियो बन रहा है, ठीक है, तो इसको देखिएगा जरूर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है the reason for his answer, his sorry his है that then he did not sleep last night. अब गाइज यहाँ पे देखिएगा किसका प्रयोग किया गया, ये भी देखिए, ये भी रूल गाइज आप लोग को हम कई बार करवाए हैं द रीजन। अब यहाँ पे देखिएगा कुछ रूल्स आप लोग के सामने हैं, द रीजन आया रहे या द रीजन वाई रहे, उसके साथ गाइज हम लोग that conjunction का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं जी, that conjunction का प्रयोग करते हैं, ना कि हम then का प्रयोग करते हैं। Then का कभी नहीं प्रयोग करेंगे, कब, जब सेंटेंस में मेरा द रीजन आया रहे या द रीजन वाई आया रहे। चलिएगा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट मेरा ये रहा गाइज। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में देखिएगा ये आपका रूल भी आप लोग के सामने लिखा हुआ है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट कह रहा है guys, hardly had I reached the exhibition where I learned about the major robbery. अब देखिए गाइज कॉन्सेप्ट मेरा क्या कर रहा है, कॉन्सेप्ट क्या कर रहा है कि हार्डली हो, स्कार्सली हो, वेयरली हो, इसके साथ गाइस हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, इसके साथ हम लोग देखिए टाइपिंग में मिस्टेक हो गया, इसके साथ हम लोग वेन का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं जी, वेन का प्रयोग करते हैं, डब्ल्यू एच ई एन। आराम से देखिएगा, सुनिएगा, टाइपिंग यहाँ पे मिस्टेक है गाइस, आप लोग सुधार लीजिएगा। वेन का प्रयोग करते हैं, डब्ल्यू एच ई एन वेन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। हार्डली हो, स्कार्सली हो, बेयरली हो, उसके साथ किसका प्रयोग करते हैं, वेन का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पे देखिए गाइस वेयर का प्रयोग कर दिया, वेयर कहाँ से आएगा जी, वेयर तो आपका आएगा नहीं, तो यहाँ पे वेयर नहीं होगा, क्या होगा जी, वेन होगा। क्या होगा, वेन होगा, W H E N when होगा। लेकिन गाइस आप लोग को लगेगा दैन या दैन भी हो सकता है, लेकिन नहीं, दैन या दैन भी आपका नहीं हो सकता है। जब भी होगा तो क्या होगा, वेन होगा। क्या होगा जी, वेन होगा, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को देखते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट मेरा ये कह रहा है गाइस, देखिएगा, Radha was too busy, Radha was too busy to attend some work, ठीक है। अब देखिएगा गाइस यहाँ पे टू है तो टू टू का टू टू किसका सेंस देता है, टू टू आपका निगेटिव सेंस देता है, और इनफ टू किसका सेंस देता है, आपका पॉजिटिव सेंस देता है। अब आप लोग क्वेश्चन में आप लोग देख रहे होंगे ये सम का प्रयोग किया गया। अब सम क्या है भैया, सम तो आपका क्या है, पॉजिटिव है, सम आपका पॉजिटिव है। अब आप लोग को हम एक चीज बताए थे गाइस कि अगर कोई सेंटेंस में निगेटिव चीजें आ रही है तो हम पूरा सेंटेंस में निगेटिव चीजें का ही प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे देखिएगा सम आपका पॉजिटिव है तो सम नहीं होगा, इसके स्थान पे क्या होगा, एनी होगा। क्या होगा जी, एनी होगा। अगर इनफ टू रहेगा तो हम लोग सम का प्रयोग करेंगे, ठीक है। देखिएगा गाइस अब आप लोग कहेगा कि सर टू टू का मतलब क्या होता है, तो टू टू का मतलब होता है फ्रेंड जरूरत से ज्यादा, और इसका प्रयोग कब करते हैं, निगेटिव सेंस में करते हैं। और इनफ टू का भी अर्थ होता है जरूरत से ज्यादा, लेकिन इसका प्रयोग हम लोग पॉजिटिव सेंस में करते हैं। चलिए गाइस दो कॉन्सेप्ट और बचा हुआ है जो आप लोग के एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल है। चलेगा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट मेरा ये है। आप कहिए सर ये क्या बच्चा वाला क्वेश्चन करवा रहे हो, अरे भैया आप लोग का इंग्लिश में बच्चे वाले क्वेश्चन ही आ रहे हैं, लेकिन जो रागा का पेपर है गाइस, रागा में आप लोग को संभल कर चलना पड़ेगा, रागा में आप लोग को संभल कर चलना पड़ेगा, हम बोल रहे हैं, ठीक है। रागा को आप लोग अच्छा से हैंडल कीजिएगा, जो क्वेश्चंस आप लोग से सॉल्व होगा उसी को सॉल्व कीजिएगा, और जो नहीं सॉल्व होगा गाइस उसको स्किप करिएगा, टाइम बचेगा, उसके बाद उस क्वेश्चन को देखना है, ठीक है। क्योंकि हमारे बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे कि सर मैंने तो हार्ड क्वेश्चन को सॉल्व करते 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 मेरा टाइम निकल गया और हमसे मॉडरेट और इजी क्वेश्चन भी छूट गए हैं। तो ये गलती आप लोग मत कीजिएगा, क्योंकि कल आप लोग का एग्जाम है, या तो आपका फर्स्ट होगा, सेकेंड शिफ्ट होगा या थर्ड शिफ्ट होगा, तीनों शिफ्ट में से कोई होगा, तो आप लोग जरूर ये काम करिएगा, ठीक है। मतलब आपको क्या करना है, एग्जाम पहले तो इंग्लिश को आराम से सॉल्व करना है, क्योंकि इंग्लिश बहुत ही ईजी आ रहे हैं, ठीक है। और इंग्लिश को आराम से सॉल्व करना है, उसके बाद क्या करना है गाइज, उसके बाद आराम से एक एक क्वेश्चन को देखना है, एक मिनट स्क्रॉल करके सारे क्वेश्चंस को देख लेना है। देखिए गाइज अगर बर्बाद ही करना है टाइम को तो एक मिनट बर्बाद कीजिएगा, ठीक है। एक मिनट को क्या करिएगा, एक मिनट में सारे क्वेश्चंस को स्क्रॉल करके देख लीजिएगा, नहीं तो क्या करिएगा, स्क्रॉल नहीं करना है तो कोई बात नहीं है, क्या करिएगा, अगर जो क्वेश्चंस आप लोग से बन रहे हैं उसको बनाइएगा और नहीं बन रहे तो उसको स्किप करते हुए निकल जाएगा। उसको क्या करना है, स्किप करते हुए निकलना है, टाइम बचेगा तो उसको देखना है, ठीक है। चलेगा, इसको सॉल्व करते हैं। Many a man have sacrificed for his country. अब गाइज यहाँ पे देखिएगा मेनी अ का प्रयोग किया गया है। अब गाइज ये रूल आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का देखिए आप लोग के सामने है। क्या कर रहा है जी, अगर कोई सेंटेंस में ये सारे वर्ड्स का प्रयोग किया रहे तो जो हम नाउन का और प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं वो सिंगुलर आता है। जो हम हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब का प्रयोग करते हैं वो भी आपका सिंगुलर आता है। जो आपका एडजेक्टिव का प्रयोग करते हैं ये भी आपका सिंगुलर आता है। कौन सारे वर्ड्स है जी, तो ईच हो गया, समवन हो गया, नो वन है, एवरी है, एनी वन है, one, nobody, anybody, many और समबडी, मोर देन वन, ठीक है। ये सारे वर्ड्स आप लोग एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। और गाइज आप, आप लोग को एक चीज और बताए थे, ऑफ वाला बताए थे, ठीक है। तो चलिए उसके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे क्या करेंगे जी, यहाँ पे आपका हैव नहीं होगा, क्या होगा, हैज होगा, क्योंकि यहाँ मेनी ए का प्रयोग किया गया, ठीक है। यहाँ पे आपका हैज होगा। चलेगा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज ये रहा, one of the boys in our class have won a prize, ठीक है। अब देखिए गाइज यहाँ पे वन ऑफ का प्रयोग किया गया है। क्या रूल है, रूल आपका ये रहा गाइज, अगर ये सारे वर्ड्स के साथ, अगर ये सारे वर्ड्स के साथ अगर आपका ऑफ का प्रयोग क्या रहे तो सिर्फ मेरा नाउन और प्रोनाउन प्लूरल होता है, बाकी मेरा वर्ब और एडजेक्टिव ऑलवेज सिंगुलर होते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ देखिए ईच ऑफ है, एवरी ऑफ है, यानी ऑफ लगा दिया, सारे वर्ड्स के साथ ऑफ लगा दिया, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए गाइज आई होप कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अगर गाइज आप लोग को वीडियो पसंद आया है, वीडियो से अगर आप लोग को कुछ सीखने को मिला है, अगर आप लोग का रिवीजन हो चुका है तो गाइज एक लाइक कीजिएगा, और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हम इस तरह का जो भी वीडियो बनाओ फ्रेंड्स इसका नोटिफिकेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलता रहे। और गाइज आप लोग को एक काम और करना है, मेरे लिए करना है गाइज, क्या करना है कि आप लोग का एग्जाम में कल जो भी क्वेश्चन आएगा, जो भी क्वेश्चन आएंगे गाइज, क्या करना है, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक नीचे दिया गया है, व्हाट्सएप ग्रुप में क्या करना है, सेंड कर देना है सारे क्वेश्चन को। मतलब जो आपको याद रहे गाइज, आप लोग निकलिएगा एग्जाम हॉल से, अपना बैग लीजिएगा जहां आप लोग काउंटर बैग जमा करेंगे, वहां से अपना मोबाइल को निकालिएगा और एक मिनट में गाइज आप मेरा आइएगा व्हाट्सएप ग्रुप पे, और उस पर जो क्वेश्चन आप लोग को याद रहेंगे, चाहे हिंदी, चाहे आपका इंग्लिश के हो, चाहे मैथ्स के हो, रीजनिंग के हो, जीके को, जो भी क्वेश्चन गाइज आप लोग को याद रहे वो क्वेश्चन को क्या करना है, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे सेंड करना है, ताकि गाइज आप लोग के, आप लोग को, आप लोग का अगर क्वेश्चन सेंड करते हैं तो उसके सहायता से किन्हीं और स्टूडेंट का बेनिफिट होता है। जैसे अभी तक आप लोग का बेनिफिट हो रहा था जब 4 November का एनालिसिस करवाएं, 5 November का एनालिसिस करवाएं और 6 November को एनालिसिस हम नहीं करवाएं कहीं, क्योंकि कहीं चले गए थे, और 7 November का आज भी हम एनालिसिस करवाएं, तो गाइज आप लोग तो देख ही रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो किसी का भला हो सकेगा, तो कर दीजिएगा, क्या दिक्कत है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।